हेलो दोस्तों, हमारे और आपके अपने YouTube channel khempur repair में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके पास pedestal fan है और अगर आपका pedestal fan स्लो चलता है, उसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा कम है, तो इस कंडीशन में दोस्तों क्या होता है कि फ़ैन का capacitor जो है वो या तो वीक हो जाता है या फिर ख़राब हो जाता है। अगर मान लीजिए आपके फ़ैन का capacitor वीक हो गया है तो आपको capacitor को चेंज करना होगा। अब यहाँ पर दोस्तों क्या होता है कि अगर आप अपने फ़ैन का capacitor लेने मार्केट जाते हैं तो वहाँ पर आपको capacitor नहीं मिलता है, क्योंकि इस तरह के चाहे आपका pedestal fan हो या फिर आपका वॉल फैन हो, इस तरह के दोनों फैन का capacitor मार्केट में आसानी से नहीं मिलता है। तो दोस्तों इसकी जगह पर आप कौन सा capacitor लगा सकते हैं, यही आज हम इस वीडियो में जानेंगे। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों मैं आपको सबसे पहले तो pedestal fan की मोटर दिखाता हूं। देखिए ये मेरे पास में pedestal fan की मोटर है और इसको मैंने ही रिपेयर किया है। अब दोस्तों इस मोटर में प्रॉब्लम ये है कि मोटर तो ये ठीक हो गई है, लेकिन इसका जो capacitor है वो ख़राब हो गया है। यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले तो capacitor दिखाता हूँ कि इस मोटर में कौन सा capacitor लगा हुआ है। देखिए आप जो स्क्रीन पर capacitor देख रहे हैं, इस तरह का capacitor जो है इस मोटर में लगा था और ये capacitor ब्लैक कलर का था, बहुत सी मोटर में ये व्हाइट कलर का भी होता है। अब दोस्तों ये जो capacitor है ये 1.25 MFD का capacitor है, यानी कि आप कह सकते हैं कि ये सवा एक MFD का capacitor है। अब दोस्तों ये capacitor मार्केट में आपको आपको आसानी से नहीं मिलेगा। इसकी जगह पर दोस्तों या तो आप सवा दो MFD का capacitor लगा दें अगर आपके पास है तो, और अगर नहीं है तो आप मार्केट से भी लाकर लगा सकते हैं। और अगर आप सवा दो MFD का capacitor नहीं लगाना चाहते हैं तो आप सवा एक MFD का capacitor लगा सकते हैं, लेकिन सवा एक का जो capacitor है वो ज़्यादातर आपको ई कॉमर्स वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा, वहां से आप उसको खरीद सकते हैं, लेकिन उसका रेट जो है वो कई गुना ज़्यादा आपको वहां पर देखने को मिलेगा। अब मैं आपको दिखाता हूं। देखिए ये मेरे पास में ढाई MFD का capacitor है और अगर आपके पास ढाई MFD का है तो आप ढाई का लगा दें, और अगर ढाई का नहीं है तो आप सवा दो का लगा दें, सवा दो का ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं, मुझे इस तरह के फ़ैन में capacitor लगाते हुए काफ़ी टाइम हो गया है, करीब कई साल से मैं लगा रहा हूं, और सवा दो MFD का या फिर ढाई MFD का capacitor लगाने से अभी तक कोई भी pedestal fan या फिर वॉल फैन की मोटर नहीं फूकी है। तो आप इसको लगा सकते हैं, एक तरीके से मान सकते हैं कि ये टेस्टेड है, मैंने इसको चेक किया है और कोई भी मोटर capacitor की वजह से नहीं फूकी है। तो दोस्तों आप इस तरह के फैन में capacitor लगा सकते हैं और ढाई MFD में भी आपके पास मार्केट में आपको कई तरह के capacitor देखने को मिलते हैं। देखिए ये भी ढाई MFD का ही है और ये भी, और दोनों में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, दोनों की सेम पावर है, बस प्रिंट का फ़र्क है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने फ़ैन का capacitor चेंज कर सकते हैं और आपको कोई दिक्कत भी नहीं आएगी।
आशा करता हूं कि आपको अब पता चल गया होगा कि अगर आपके फ़ैन का capacitor ख़राब हो जाता है तो आप इस फ़ैन में कौन सा capacitor लगा सकते हैं। दोस्तों ये video पसंद आए तो video को शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।